हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे हैं और पढ़ाई को अच्छे से कंटिन्यू कर रहे हैं। मैं हूं प्रशांत माहेश्वरी और fun with physics YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो क्लास में हम सिर्फ तीन न्यूमेरिकल को डिस्कस करेंगे, जिनमें से दो हमारी बुक के एग्जाम्पल हैं और तीसरा क्वेश्चन जनरली पूछ लिया जाता है। ठीक है, न्यूमेरिकल्स का जो बेस है, फॉर्मूला है, वो बहुत सिंपल है। Q is equals to N E वाला कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिएगा। Q is equals to N E या फिर प्लस माइनस एन ई वाला कॉन्सेप्ट ध्यान में रखिएगा। न्यूमेरिकल का कॉन्सेप्ट यही रहेगा। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया था अगर न्यूमेरिकल आएंगे तो फिर ये वाला पार्ट ही है जहां से न्यूमेरिकल उठ सकता है, या फिर चेंज इन मास, या फिर चेंज इन मास का फॉर्मूला कुछ ऐसा बताया था मैंने, del M is equals to small N multiplied with M E, बताया था नहीं बताया था? तो ये दो चीज़ें ध्यान में रखिएगा। अगर ये दो चीज़ें आपको पता है तो फिर हमारा काम आसानी से हो जाएगा। तो न्यूमेरिकल को डिस्कस करते हैं। आपको फर्स्ट न्यूमेरिकल आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई देगा। देखिए फर्स्ट न्यूमेरिकल क्या है, ये हमारी बुक का पार्ट नहीं है। A polythene piece rubbed with wool is found to have a negative charge of three into ten to the power seven coulomb. देखो क्या कर रहा है, एक पॉलिथीन को किसके साथ में रब कर रहा है बच्चों, वूल के साथ में रब कर रहा है। तो नेगेटिव चार्ज कितना आ जा रहा है पॉलिथीन के ऊपर, three into ten to the power seven. देखिए charge on polythene Q is equals to three into ten to the power minus seven coulomb. मैंने पहले शायद प्लस का सेवन बोल दिया था। ठीक है, अब क्या बोल रहा है, estimate the number of electrons transferred from which to which, कहां से कहां की ओर ट्रांसफर हुए ये और बताना है। ये थोड़ा सा हम दो, तो पहले हम ये चीज देखें कि किसको किससे रब कर रहे हैं। तो हमने बोला पॉलिथीन को मैं प्लास्टिक मान लेता हूं, ठीक है, प्लास्टिक को रब किया किसके साथ में, वुल के साथ में। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखिए, ये बोल रहा है it is found to have a negative charge. कौन, पॉलिथीन, वो प्लास्टिक, पॉलिथीन प्लास्टिक ही तो था। It is found to have a negative charge, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है और इसके ऊपर पॉजिटिव है। इसका मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वुल से निकले और उनको गेन किसने किया, प्लास्टिक ने ग्रैब किया या पॉलिथीन ने ग्रैब किया, यही तो बात है। तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है वुल टू प्लास्टिक या वुल टू पॉलिथीन, ये ध्यान में रखिएगा। इतना डन हुआ। चलिए पहला, कितने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए, Q is equals to N E, N E is equals to three into ten to the power minus seven. बताओ डेटा दिया हुआ है नहीं दिया हुआ? दिया हुआ है। N का वैल्यू कितना बच्चों, three into ten to the power minus seven divided by E. अरे इतना ही तो होगा देवताओं, चलिए वैल्यू पुट कर दीजिए, three into ten to the power minus seven divided by one point six into ten to the power minus nineteen. ये एन की वैल्यू आ गई। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा, इसका कोई यूनिट नहीं होगा, ठीक है। अब इसी के साथ में ये और बोल रहा है कि क्या इस पर्टिकुलर प्रोसेस के अंदर जब इलेक्ट्रॉन वोल से पॉलिथीन में जा रहा था तो क्या इस पर्टिकुलर प्रोसेस के अंदर मास का ट्रांसफर भी हो रहा था या मास में वेरिएशन आ रहा है या नहीं आ रहा, ऐसा बोल रहा है नहीं बोल रहा है? तो बिल्कुल अगर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है तो मास में भी वेरिएशन आएगा। कितना वेरिएशन आएगा भैया? तो हमने बोला del M is equals to N into M E, small N का value small N three into ten to the power minus seven divided by one point six into ten to the power minus nineteen multiplied mass of electron बच्चों nine point one into ten to the power minus thirty one. इसको सॉल्व कर लीजिएगा और इसका यूनिट क्या लगा लीजिएगा, केजी लगा लीजिएगा। सिंपल है ये क्वेश्चन, बहुत सिंपल था, पूछा जाता है, बेसिक क्वेश्चन है। आप देखेंगे आपका जो फर्स्ट टर्म होगा उसके अंदर इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ना। आपके जो जनरल टेस्ट होते हैं ना स्कूल वाले, उनके अंदर इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है। तो ध्यान में रखिएगा, चार्ज अगर दिया हुआ है तो फॉर्मूला एन ही लगाया, वहां से एन निकाला। जैसे ही एन आ जाता है तो मास का ट्रांसफर, कितना मास चेंज हुआ वो भी कैलकुलेट किया जा सकता है। ठीक है, ये बात तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। हो चुका इतना? हाँ चलिए अब इसके बाद में देखो नेक्स्ट वन। अब ये आपकी बुक का एग्जाम्पल है जो आपको सामने दिखाई दे रहा है। अब ये जो नेक्स्ट है वो आपकी बुक का ही एग्जाम्पल है। क्या बोल रहा है? If ten to the power nine electrons, इस बार नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिए हुए हैं, स्मॉल एन का वैल्यू दिया हुआ है। If ten to the power nine electrons move out of a body to another body every second. अब ये डेटा को थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। इसे हम फिफ्थ के तरीके से भी देख सकते हैं, इसे हम टेंथ के तरीके से भी देख सकते हैं। देखो वापस से लाइन को मैं इंडिकेट कर रहा हूँ, मैं टेंथ वाला सिनेरियो यूज करने की कोशिश करता हूँ, वो मेरे को ज़्यादा सही लगता है इस क्वेश्चन में। If ten to the power nine electrons every second, ten to the power nine electrons every second, कुछ ऐसा डेटा है क्या? पहले तो ये समझिए, क्या इस लाइन को मैं कुछ ऐसा पढ़ सकता हूँ? If ten to the power nine electrons every second move out of a body to another body, एक बॉडी से निकलते हैं दूसरी बॉडी में चले जाते हैं, कुछ ऐसा यही दिया हुआ है। How much time is required to get a total charge of one coulomb on another body? दूसरी बॉडी पर एक कुलाम चार्ज कितने टाइम के अंदर आ जाएगा वो कैलकुलेट करना है। बहुत सिंपल सा टास्क है, बहुत ही ज्यादा सिंपल सा टास्क है। मैं आपको वो जो तरीका बता रहा हूँ वो टेंथ का कॉन्सेप्ट है। अगर मैं इस यूनिट को समझता हूं तो मैं इसे एक जनरलाइज फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा। वो जनरलाइज फॉर्म देखिए, मैं इसे लिखूंगा ten to the power nine electron, electron के पास में कितना चार्ज होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb per second आगे आ गया।
अरे यही है क्या, कूलाम पर सेकंड, ये डेटा दिया हुआ। What is coulomb per second? आपने कभी करंट का फॉर्मूला पढ़ा है क्या? I is equals to Q divided by T, that is coulomb per second और एम्पियर। तो क्या मैं इसे एम्पियर लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता हूं? बताओ, कूलाम पर सेकंड को क्या एम्पियर लिखा जा सकता है, नहीं लिखा जा सकता? लिखा जा सकता है ना। तो this data given to you is the data of current. ये किसका डेटा है? करंट का डेटा है। ये बात ध्यान में रखिएगा, आपको इनडायरेक्टली उसने करंट दे दिया है, ठीक है, ये बात डन हुआ। हम्म, अब बोल रहा है कि वन कूलाम चार्ज को ट्रांसफर होने में कितना टाइम लगेगा। वन कूलाम चार्ज को ट्रांसफर होने में कितना टाइम लगेगा? फार्मूला यूज कीजिए बच्चों, I is equals to Q divided by T. So the value of T is equals to Q divided by I. That is Q 1 coulomb, I 10 to the power 9. अरे इसको ऐसे ही सॉल्व कर लो यार, 1.6 into ten to the power minus ten लिख लूँ क्या? इसको सॉल्व कर लिया मैंने, ठीक है, 1.6 into ten to the power minus ten लिख लिया है। तो t is equals to ये कुछ कितना हो जाएगा, 10 की पावर 10 डिवाइडेड बाय 1.6, इतना टाइम, इतना सेकेंड्स। और अगर आप देखेंगे बुक्स में इसका आंसर ईयर्स में लिखा हुआ होता है, and that is all and almost बता रहा हूँ, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन 198 ईयर्स है, बहुत बार सॉल्व कर चुका हूँ, यही आंसर आता है, ठीक है। तो सेकंड्स को आप ईयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, मुझे पता है कि इतना तो आपको चेंज करना आता है। सेकंड्स को सबसे पहले मिनट में कन्वर्ट करो, 60 का डिवाइड लगाओ, फिर आवर्स में कन्वर्ट करो, अगेन 60 का डिवाइड लगाओ, फिर डेज में कन्वर्ट करो, 24 का डिवाइड लगाओ, फिर ईयर में कन्वर्ट करने के लिए 365 का डिवाइड। इतना लंबा कैलकुलेशन आकर के 198 ईयर्स आता है, ठीक है। तो इतना छोड़ दो, कोई रोकने वाला नहीं, बिल्कुल सही है, ठीक है। पता चला तो वो फिफ्थ वाला थोड़ा सा अजीब सा दिखेगा, मैं बोल रहा हूँ इसी को इसमें ही कन्वर्ट करो, जल्दी हो जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। चलो, तो पता चला काम करने का तरीका क्या बैठेगा। हम्म, एक आ, ये मैंने क्वेश्चन डिस्कस करने की सोची नहीं थी, लेकिन डिस्कस कर रहा हूं। How many electrons are there, how many electrons are there in one coulomb charge. एक कूलाम चार्ज में कितना इलेक्ट्रॉन होता है? Again Q is equals to N E, tenth का ही एग्जांपल है मेरे हिसाब से। N is equals to Q divided by E. Q का वैल्यू कितना? 1 कूलाम। E का वैल्यू कितना? 1.6 into ten to the power minus nineteen. इसको सॉल्व कीजिए भैया। 19 को ऊपर लेकर के जाऊंगा तो क्या हो जाएगा भाई? प्लस का 19 हो जाएगा। इसका एक हटा दूं तो 18 कर देता हूं, इंटू 10 कर देता हूं, divided by 1.6, point को हटाओ तो ऊपर 100, 100 में 16 का डिवाइड लगाओगे it will become 6.25 into ten to the power 18 electrons are there in 1 coulomb charge. ये थोड़ा ध्यान में रखिएगा, ये डेटा अब आपके दिमाग में हमेशा ही रहना चाहिए कि एक कूलाम चार्ज में कितना इलेक्ट्रॉन होता है। कितना इलेक्ट्रॉन होता है भैया? 6.25 into ten to the power 18 electrons होते हैं। ठीक है, ये बात तो यहाँ से भी आप इस चीज़ को सॉल्व कर सकते थे। अगर मैं इसको यहाँ पे और सॉल्व करता, अगर मैं सेकंड्स में और क्लियर कर दूँ, इस चीज़ को सेकंड में क्लियर कर दूँ, इस वाले न्यूमेरिकल के अंदर अगर सेकंड में क्लियर करूँ तो मैं इसको क्या लिखता बच्चों, मैं इसको ऐसा लिखता ten into ten to the power nine लिखता, डिवाइडेड बाय 1.6, पॉइंट को हटाते यहाँ से तो यहाँ पे जीरो लगाते, it will become 6.25 into ten to the power nine second. इसको इतना लिख दो, कहीं कोई रोकने वाला ही नहीं है। ठीक है, हम्म, चलो तो ये डन हुआ क्वेश्चन। ये एक अच्छा सवाल है आपकी बुक का जो कि पूछा जाता है। ये जो दोनों सवाल अपन ने किए हैं ये पूछे गए हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये उतार लीजिए, जल्दी से उतार लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, मेरे को पता है आप लोग उतारते कम हो, लेकिन मैं आपको कहूंगा प्लीज स्क्रीन को फ्रीज कीजिए, पॉज कीजिए और क्वेश्चंस हाथों हाथ करने की कोशिश कीजिए। जितना अपन पढ़ रहे हैं इनके नोट्स लगातार बनाते जाइए, अदरवाइज आपको नोट्स जो हैं वो website के ऊपर मिल जाएंगे, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन को देखिए, website भी है, अपनी application भी है, वहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो application में देख सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर फाइनली ये क्वेश्चन मेरे को बहुत अच्छा लगता है। How much positive and negative charge is here in a cup of water. एक कप वाटर के अंदर कितना चार्ज होगा, ये नॉर्मली पूछा जाता है। अब बुक के अंदर इसे 200 ग्राम्स में भी किया हुआ होता है, इसे, अ, 250 ग्राम का भी एक कप माना गया है। मैं छोटा वाला कप ले रहा हूँ जिसमें 100 ग्राम ही है। ठीक है, न्यूमेरिकल सिंपल हो जाता है, कैलकुलेशन थोड़ी कम हो जाती है। ठीक है, तो अपन मान रहे हैं हमारे पास में जो कप है, ठीक है, वाटर का, वाटर मतलब एच टू ओ, वो कितने ग्राम वाटर लेकर के बैठा है, 100 ग्राम वाटर लेकर के बैठा है। ठीक है, अब पहले तो ये समझिए कि एक एच टू ओ में, वन एच टू ओ में कितना पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होगा। अब देखो एच टू अपने आप में न्यूट्रल है, जितना उसके पास में पॉजिटिव हो उतना ही उसके पास में नेगेटिव है, ध्यान में रखना। तो अगर आपने पॉजिटिव को कैलकुलेट कर लिया, ऑटोमेटिकली उतना ही नेगेटिव चार्ज बोल दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो पहले तो इलेक्ट्रॉन को ही कैलकुलेट कर लो, अपन नेगेटिव चार्ज देख रहे हैं। हाइड्रोजन के पास में एक इलेक्ट्रॉन, कितने हाइड्रोजन, तो दो हाइड्रोजन है, there are two hydrogen. Oxygen there are 8 electrons, तो हमने बोला 8 इलेक्ट्रॉन्स इसके और 2 इलेक्ट्रॉन इसके, टोटल कितना, 10 electrons are there in one H two.
एक H two O molecule के अंदर 10 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ध्यान में रखना, ठीक है। तो एक H two O molecule का चार्ज कितना, 10 into one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होगा क्या? इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी तो वैल्यू पुट करोगे। हम्म, तो एक H2O के पास में चार्ज होता है one point six into ten to the power minus eighteen coulomb. इतना नेगेटिव है, इतना ही पॉजिटिव है। बात समझ में आ गई क्या? एक H2O के पास में कितना चार्ज है, one point six into ten to the power minus eighteen coulomb. तो 100 ग्राम में जितने H2O होंगे उनको कैलकुलेट करने के लिए इस डेटा का रिक्वायरमेंट जरूरी हो गया है। ये डेटा हमें रिक्वायर्ड है। चलो अब पहले हमें ये पता होना चाहिए कि 100 ग्राम में कितने H2O, 100 ग्राम में कितने H2O होंगे। बहुत सिंपल है, देखो कैसे काम करेंगे। आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, बस इतना ही, ठीक है। जब आप H2O लिखते हैं ना बच्चों, तो H2O का atomic mass number, molecular weight, वो देखो कितना। तो हाइड्रोजन का सिंगल होता है, 1 होता है, दो हाइड्रोजन तो देयर विल बी 2। ऑक्सीजन का 16 होता है तो प्लस 16 करूंगा, देयर विल बी 18 ग्राम। तो हम इस डेटा को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो समझिए। आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, 18 ग्राम ऑफ H2O contains 6.023 into ten to the power 23 molecules. 18 gram H2O में कितने H2O के मॉलिक्यूल हैं? इतने मॉलिक्यूल हैं। वापस से 18 ग्राम में इतने H2O molecule हैं, तो सिंगल ग्राम में कितने होंगे? सिंगल ग्राम H2O में कितने मॉलिक्यूल होंगे? 6.023 into ten to the power 23 divided by 18। यही तो तरीका है। और हमारा जो कप है उसमें कितना वाटर है? 100 ग्राम है। तो 100 ग्राम H2O के पास में कितने मॉलिक्यूल होंगे? मल्टीप्लाई कर दीजिए, 100 से इसको मल्टीप्लाई करोगे कितना होगा? 6.023 into ten to the power 21 कर दूं क्या बच्चों? मेरी मैथमेटिक्स ठीक लग रही है क्या इसको? अरे यार कितनी घटिया मैथमेटिक्स है, कैसे ठीक होगी? मल्टीप्लाई तो करना है, ten to the power 25 हो जाएगा, ठीक है। 6.023 into ten to the power 25 क्या है उसके अंदर मॉलिक्यूल्स हैं, किसके? H2O के। वापस से कॉन्सेप्ट समझिए, ये आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट है। जैसे अगर कोई बोल दे, समझना, जैसे N2 है ना, 10 ग्राम N2 में कितना N2 molecule होगा, है ना, नाइट्रोजन के 10 ग्राम में कितने N2 molecule होंगे। तो पहले आपको नाइट्रोजन पता होना चाहिए। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना आता है? 7, और एटॉमिक मास नंबर होता है 14, ठीक है। और यहां पर इसका कितना हो जाएगा? 14 प्लस 14 कितना? 28। तो हम बोलेंगे 28 ग्राम ऑफ N2 contain 6.023 into ten to the power 23।
इतने मॉलिक्यूल होंगे 28 ग्राम में। तो एक ग्राम में कितना, 6.023 into ten to the power 23 divided by 28। हमें 10 ग्राम में चाहिए थे तो हमने इसको 10 से मल्टीप्लाई कर देना है, ये तरीका होता है, ठीक है। तो इस चीज को आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट हमेशा ध्यान में रखना, ये इसी तरीके से बिहेव करता है। केमिस्ट्री में खैर आपने पढ़ा भी होगा, मेरे को ऐसा लग रहा है कि नॉर्मली बच्चों को इतना जल्दी ये दिमाग में नहीं रहता है, तो ये बहुत सिंपल सा तरीका है भाई यार, है ना। इसका मॉलिक्यूलर वेट निकालो, उसको ग्राम में कन्वर्ट करो, उतने ग्राम में इतने मॉलिक्यूल होंगे, ये फिक्स है। तो एक ग्राम का निकालो, फिर जितने ग्राम आप ले रहे हो उतने ग्राम में मॉलिक्यूल निकाल लो, तो इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल हो गए क्या। हाँ, एन की वैल्यू कितनी आ गई, एन की वैल्यू आ गई 6.023 into ten to the power 25 divided by 18। इतने नंबर ऑफ क्या हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, किसमें, किसमें, 100 ग्राम के अंदर, ठीक है। अब थोड़ा सा समझिए, एक एच टू ओ का चार्ज कितना, वन एच टू ओ का चार्ज कितना, 1.6 into ten to the power minus eighteen. तो इतने एच टू ओ का चार्ज कितना होगा, इतने एच टू ओ का चार्ज कितना होगा, तो हमने बोला Q is equals to N E, N का वैल्यू रख दो 6.023 into ten to the power 25 divided by 18 multiplied with 1.6 into ten to the power minus eighteen, solve करो, चार्ज आएगा, और जितना पॉजिटिव होगा उतना ही नेगेटिव होगा। बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही है? हम्म, तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझिए, आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट का यूज़ कीजिए। इस तरीके के क्वेश्चन में आवोगाद्रो कॉन्सेप्ट यूज़ होता ही है। 18 ग्राम में इतना, सिंगल ग्राम में इतने एच टू ओ मॉलिक्यूल, तो 100 ग्राम में इतने मॉलिक्यूल। हमने पहले ही बोल दिया कि एक मॉलिक्यूल मतलब एक एच टू ओ में कितना चार्ज है, 10 इलेक्ट्रॉन्स के बराबर है, और 10 इलेक्ट्रॉन्स का मतलब इतना चार्ज होता है, इतना कुलाम होता है, लिखा हुआ है कुलाम में, ठीक है। तो एक एच टू ओ में इतना चार्ज है, तो इतने एच टू ओ में कितना चार्ज होगा, मल्टीप्लाई कर दो इस चीज को, इतना ही तो काम किया है, इसके अलावा और कुछ नहीं किया, ठीक है। चलो, उम्मीद करता हूं ये चीज आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर कीजिएगा। Have a good day, take care.